दादलोरा खिड़की के माध्यम से उत्सा के साथ मनाया गया तका गणमान ये वैक्तियों की और सेविजीता टीम का सम्मान करते हुए वालिवोल टूनामेंट में सिरोंचा और रेला टूनामेंट में जिंगनूर टीम पहला पुरुसकार चीता स्वासायता सम्हो को मिला विशाल बाजा विविनिस चौलो से 14 लाग से अधिक वस्तू की बिक्री गर्चिरोली पुलिसबल की पुलस डड़लोरा खिड़की के माध्यम से पहली बाग गर्चिरोली जिले में ग्रैन गर्चिरोली महुस्टफ का आयोजन किया गया यह उत्सव एक मार्च 2022 से दो मार्च 2022 तक जिला परिशत कार्या लेके भव्य मैदान में आयोजित किया गया था इतो उत्सव का समापन एवं पुरुसका वितरन समहरो देनांक दो मार्च 2022 को आयोजित किया गया गर्चिरोली पुलिस बल द्वारा आयोजी दो दिवसी गर्चिरोली महाउसम में बिर्सा मुंडा वॉलीबॉल टूनामेंट और जनजाती रिले सम्हू नरत्य प्रतियोगिता के साथ साथ एक हस्त शिर्प प्रदशनी भी शामिल थी उत्सफ के पहले दिन 1 मार्च 2022 को माननी द्वारा उत्सफ को उत्खाटन किया गया गर्चिरोली रेंज नागपूर पतियोगिता में भाग लेने के लिए गर्चिरोली जिले की दुरुस्त और दुर्गम शेत्रों से 10 वॉलीबॉल टीमें उपस्तित थी इन टीमों को बहुत रोमांचक मुकाबले देखने को मिले इस से वॉलीबॉल टूनामेंट से तीन विजिता टीमों का च्रेन किया गया गर्चिरोली से बीसीन न्यूस के लिया असिप पठान की रिपोर्ट